हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 18 september और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 18 september 2024 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वन लाइनर का रिवीजन करेंगे, फिर आज की तरफ बढ़ेंगे। कल हम लोगों ने पढ़ा था कि 16 september को मनाया जाता है विश्व ओजोन क्षरण दिवस या ओजोन संरक्षण दिवस या विश्व ओजोन दिवस। इसकी थीम इस बार की की गई है Montreal protocol advancing climate action. इसके अलावा टाइफून यागी से प्रभावित वियतनाम, लाओस और इन सब की मदद करने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन सद्भाव शुरू किया है। इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था कि ब्रिक्स साहित्य फोरम ये रूस के कजान शहर में आयोजित किया गया। इसके अलावा अभी ज्योतिरादित्य एम सिंधिया जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, इन्होंने पूर्वोत्तर भारत को बढ़ावा देने के लिए अष्टलक्ष्मी महोत्सव वेबसाइट लॉन्च की है। अष्टलक्ष्मी महोत्सव दिसंबर में आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था कि भारतीय खाद्य निगम ने अभी स्वभाव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता थीम के साथ एक अभियान शुरू किया है, नाम है स्वच्छता ही सेवा। और नीरज चोपड़ा ने डायमंड लीग में सिल्वर मेडल जीता हुआ है। इसके अलावा अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मिला करके एक बिलियन फॉलोअर इकट्ठा करने वाले दुनिया के इकलौते व्यक्ति, इकलौते सेलिब्रिटी बन गए हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। कल इनके बारे में हम लोगों ने डिटेल्स चर्चा की थी। और अभी जानकारी के अनुसार दिल्ली के जो सीएम हैं इन्होंने इस्तीफा दे दिया है, अरविंद केजरीवाल ने। नई सीएम बनाई गई हैं, अभी आज की वीडियो में उसकी हम लोग बात करेंगे। 12 से 14 september के मध्य जी ट्वेंटी कृषि मंत्री स्तर बैठक हुई और ये बैठक ब्राजील में हुई। इंडस एक्स शिखर सम्मेलन का तीसरा संस्करण अमेरिका में हुआ और डीपीआईआईटी विभाग ने स्टार्टअप्स के लिए भास्कर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ये विभाग आता है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत। ये टॉप 11 Current affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया रिवीजन सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में। अब हम लोग बात करेंगे aaj ki current affairs की, लेकिन अगर आपने इसकी क्विज नहीं प्राप्त की हुई है या इसका पीडीएफ नहीं डाउनलोड किया है तो आप फ्री पीडीएफ और फ्री क्विज के लिए जाकर MJT App पर इसको प्राप्त कर सकते हो। हर महीने की, हर दिन की, हर वीक की, सप्ताह की, सब कुछ आपको यहाँ पर कंटेंट मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में, है ना। अगर आप पेड कंटेंट लेना चाहते हो तो हमारे ई बुक्स और हमारे वीडियो कोर्सेज भी चेक कर सकते हो। शुरू करते हैं। पहला ही क्वेश्चन है, देखो दिल्ली के नए मुख्यमंत्री के बारे में। दिल्ली का नया मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया? तो दिल्ली का नया मुख्यमंत्री दोस्तों नियुक्त किया गया है आतिशी मार्लेना सिंह को। आतिशी मार्लेना सिंह ये आपको दिख रही हैं, आम आदमी पार्टी की ये वरिष्ठ लीडर हैं। साथ ही साथ जो आम आदमी पार्टी की गवर्नमेंट थी वहां पर, दिल्ली की गवर्नमेंट थी, उसमें ये शिक्षा मंत्रालय देख रही थी। अभी जब से मनीष सिसोदिया जेल गए, इस्तीफा दिए अपने पदों से, उसके बाद से शिक्षा मंत्रालय ये देख रही थी। तो अब इनको दिल्ली का मुख्यमंत्री बना दिया गया है और ये तीसरी महिला मुख्यमंत्री बनने जा रही हैं। मतलब कि अभी शपथ अब इनको लेना है, मुख्यमंत्री तो ये अनाउंस कर दी गई हैं। तो दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री होंगी। इनसे पहले दो महिला मुख्यमंत्रियों में आप स्वर्गीय सुषमा स्वराज जी का नाम याद रखेंगे और शीला दीक्षित जी का नाम याद रखेंगे।
पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी इस्तीफा दिए, उनके बाद ये नहीं बनी है। आम आदमी पार्टी से ये भी हैं। और अभी देखो अगले पाँच से छह महीनों में चुनाव होने हैं दिल्ली में, है ना। तो चुनाव के बाद इन्होंने कहा है कि मैं सिर्फ चुनाव तक सीएम हूं, उसके बाद फिर से केजरीवाल जी अगर जीतते हैं आम आदमी पार्टी तो सीएम बनेंगे। ओके, चलिए, तो आतिशी मार्लेना सिंह, इनका नाम याद रखना, ये दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री बनी है। जब मैं यहाँ पर दिल्ली की बात कर रहा हूँ तो यहाँ दिल्ली यूनियन टेरिटरी की बात कर रहा हूँ, है ना, दिल्ली यूनियन टेरिटरी की बात कर रहा हूँ। दिल्ली सरकार का मतलब ऐसा मत समझना कि केंद्र सरकार, है ना। कभी-कभी जब देशों के टर्म में बातें ली जाती हैं तो कहा जाता है कि जैसे कि बीजिंग सरकार, या फिर कहा जाएगा कि बीजिंग ने ऐसा किया, दिल्ली ने ऐसा किया, तब वहां पर जो टर्म लिया जाता है वो केंद्र सरकार को मायने रख करके, मतलब वहां का अर्थ निकाला जाता है, केंद्र सरकार की बात हो रही है। यहाँ पर हम लोग दिल्ली यूनियन टेरिटरी की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन, सितंबर 2024 में एसएसबी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी, इसके नए महानिदेशक अब नियुक्त किए गए हैं दोस्तों अमृत मोहन प्रसाद। अमृत मोहन प्रसाद, यहाँ पर आप देख पाओगे senior bureaucrat Amrit Mohan Prasad appointed at Sashastra Seema Bal chief. तो ये उड़ीसा कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं और अब एसएसबी के नए महानिदेशक होंगे। इससे पहले सीआरपीएफ में विशेष महानिदेशक के रूप में काम कर रहे थे। इनका कार्यकाल 31 अगस्त 2025 तक होने वाला है, क्योंकि तब ये सेवानिवृत्त हो जाएंगे, या फिर अगर बीच में कोई और आर्डर आ गया तो तब तक इनका इनका रहेगा कार्यकाल। एसएसबी की स्थापना साथियों उन्नीस में की गई थी, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। ये अभी दलजीत सिंह चौधरी जी के स्थान लिए हैं। दलजीत सिंह चौधरी दोस्तों, इनको एक्स्ट्रा चार्ज यहाँ का मिला हुआ था, ठीक है ना, इसलिए अब देखो ये इनकी जगह पर होंगे अमृत मोहन प्रसाद। यहाँ पर कुछ और नियुक्तियां हैं, जैसे कि आप देख सकते हो दलजीत सिंह चौधरी चौधरी जो हैं ये बीएसएफ के अतिरिक्त प्रभार पाए हुए थे, बीएसएफ का भी देख रहे थे कार्यभार, एसएसबी का भी देख रहे थे। तो अब ये बीएस बीएसएफ का हो सकता है परमानेंट देखें, एसएसबी में उनको नियुक्त कर दिया गया है। राजविंदर सिंह भट्टी ये सीआईएसएफ में नियुक्त किए गए हैं। सीआईएसएफ यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रीज सिक्योरिटी फोर्सेस। देखो ये एसएसबी, बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ ये सब है क्या? ये सब सीएपीएफ का हिस्सा है। सीएपीएफ यानी कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस, ये अर्ध सैनिक बल कहे जाते हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस कहे जाते हैं। मतलब एक अपनी आर्मी है, मिलिट्री फोर्सेस हैं तीन, ठीक है ना, तो वो रक्षा मंत्रालय के तहत आती हैं। ये सिक्योरिटी जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं ये गृह मंत्रालय के तहत आती हैं, गृह मंत्रालय के तहत आती है। अभी बीच में बहुत ज्यादा बवाल भी उठा था, है ना, इस चीज को लेकर के, तो मैंने उस टाइम भी आपको समझाया था। गृह मंत्रालय की फोर्सेस और जो इनकी फोर्सेस होती हैं रक्षा मंत्रालय की, इनमें अंतर होता है, ठीक है। बहुत सारे वेतन भत्ता से लेकर बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं। यहाँ तक कि जान लो कि इनकी अगर मृत्यु होती है तो इनको शहीद तक नहीं कहा जाता है, जबकि जो रक्षा मंत्रालय के तहत आते हैं सैनिक, वो अगर उनकी अगर डेथ होती है तो उन्हें शहीद का दर्जा दिया जाता है।
ऐसा क्यों होता है? इसके भी पीछे कारण है, क्योंकि शहीद का जब दर्जा मिलता है तो फिर उसके अलग बेनिफिट्स होते हैं और शहीद का जब दर्जा नहीं दिया जाता है तो उसके भी अलग मायने होते हैं। तो फिलहाल सीएपीएफ यानी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज जो होती हैं, इसके तहत आपका सात से आठ फोर्सेज आती हैं। असम राइफल्स हुआ, बीएसएफ हुआ, सीआरपीएफ हुआ, इसके अलावा एसएसबी हुआ, सीआईएसएफ हुआ, इसके अलावा आपका आईटीबीपी हुआ, ये सब इसी के तहत आती हैं। ठीक है, चलिए गृह मंत्रालय की फोर्सेज हैं ये सब। अगला, हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार कोविड का नया वेरिएंट जेक एस एक्स ई सी ये विश्व भर में तेजी से फैल रहा है। पहली बार इस वेरिएंट को किस देश में पाया गया? देखो जेक वेरिएंट एक और आ गया है, कोविड का ही एक अलग वेरिएंट है, मतलब कि कोविड की ही फैमिली से है। कोविड तो आप जानते हो अच्छे तरीके से, है ना। Covid corona virus disease, Covid nineteen का मतलब कोरोना वायरस डिसीज जो 2019 में आया, चीन के वुहान शहर से ये फैला था और इसके समय समय पर नए वेरिएंट आ रहे हैं। वेरिएंट क्या होते हैं ये भी मैं आपको कई बार समझा चुका हूँ, फिर से सुन लो मोटा मोटा। देखो, जब भी कोई वायरस शरीर में इंटर करता है या फिर समय के साथ साथ कहीं पर भी वो विचलित कर रहा होता है तो अपने कॉपीज लगातार बनाता ही है। जैसे शरीर में वायरस आया, संपर्क में आए किसी आप रोगी के, आपके संपर्क में वायरस आया तो वायरस घुसते ही आपके अंदर लाखों कॉपीज बनाना शुरू कर देगा। अब जब लाखों कॉपीज बनाएगा तो उसमें दो कंडीशंस आएंगी, कुछ ऐसी कॉपीज होंगी जो मजबूत हो जाएंगी, कुछ ऐसी कॉपीज होंगी जो पिछली वाले की अपेक्षा कमजोर पड़ जाएंगी। मतलब कि लाखों में हो सकता है एक की दुक्की ऐसा हो जो पिछले वाले से ज्यादा मजबूत पड़ जाए, और हो सकता है एक की दुक्की ऐसा हो जो पिछले वाले से बहुत कमजोर पड़ जाए। तो बहुत कमजोर होंगी वो तो खत्म हो जाएंगी, तो उनकी तो कोई गिनती ही नहीं है करता, है ना, उनको पता ही नहीं चलता। और जो मजबूत हो जाएंगी वो एक नया वेरिएंट ले लेंगी, और जो ये नया वेरिएंट बनेगा ना, ये पिछले वाले से जो और ज्यादा मजबूत और ज्यादा घातक रहा होगा, इसी प्रक्रिया को कहते हैं म्यूटेशन। और ये जो वायरस होता है इसे कहते हैं म्यूटेड वायरस, मतलब ये म्यूटेंट है एक प्रकार का, है ना। तो म्यूटेंट है तो उसमें पिछले वाले से ज्यादा तरीके की आ, वो होगा, एनर्जी होगा। आप आप में से जो लोग एक्समैन सीरीज की मूवीज वगैरह देखे होंगे उसमें भी बार बार म्यूटेंट का टर्म इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके पास कुछ एक्स्ट्रा ही एनर्जी है, एक्स्ट्रा ही ताकत है, एक्स्ट्रा ही पावर है, है ना। तो ऐसे ही ये भी पिछले वाले की अपेक्षा एक्स्ट्रा पावर रखते हैं। यही कारण है कि जब कोविड आया तो वो तो घातक था ही, लेकिन जब ओमिक्रॉन आ गया उसी का अगला वर्जन, तो वो और ज्यादा घातक हुआ। आपने देखा सेकेंड वेव में ज्यादा मौतें हुई फर्स्ट वेव के कंपैरिजन में, और समय भी कम मिल रहा था। ऐसे ही अब वाला जो जैक वायरस आया रहा है, फैल रहा है, ये और ज्यादा घातक बताया जा रहा है। अगर ये फैलेगा और ज्यादा घातक होगा। ये फैलना कहाँ से शुरू हुआ है तो आप देखो ये जर्मनी से हुआ है, यहाँ जर्मनी लेकिन ऑप्शन में ही नहीं है, कोई बात नहीं, मैं लिख दे रहा हूँ जर्मनी।
है ना। चलिए, तो जर्मनी जो है ये आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। यहाँ पर देखो new Covid variant जेक्स spreading rapidly across the world, no symptoms situation. यहाँ पर भी जर्मनी का नाम नहीं दिया गया है, कोई बात नहीं, मैंने एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है। नया कोविड वेरिएंट जो, वेरिएंट जो है ये जर्मनी में पहली बार देखा गया जून 2024 में। अब ये 15 से ज्यादा देशों में फैल रहा है और अब डर बताई जा रही है, डर कयास लगाए जा रहे हैं इंडिया की तरफ भी आ सकता है। फिलहाल अभी एमपॉक्स जो है इससे तो दुनिया जूझ ही रही है, खास करके अफ्रीकी देश। अभी अपने इंडिया में तो उतना ज़्यादा हुआ नहीं, अभी एक मामला देखने को मिला था बस। फिलहाल ये नया चीज़ है, नया वायरस है, जेक वायरस, याद रखना। और ये किसका किसका संकर है तो आप बताओगे के एस वन पॉइंट वन और के पी थ्री पॉइंट थ्री। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अर्जुन बैच ज्वाइन करना चाहते हो एनटीपीसी में, देखो यहाँ अर्जुन बैच में एडमिशन ओपन कर दिया गया है फिर से, और फिर से इसे 399 में किया गया है। अभी फॉर्म भरना स्टार्ट है तो आप एडमिशन ले सकते हो। और कुछ डाउट्स हैं वो मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। देखो बहुत लोग ये सोचते हैं कि जो पिछली क्लासेस हो पाई हैं वो देख पाएंगे कि नहीं, सब देख पाओगे। जो भी क्लासेस हो चुकी हैं उनको भी देख पाओगे, जो भी आने वाली होंगी उनको भी देख पाओगे। दूसरा, कुछ लोग को ये प्रॉब्लम है, इशू है कि वो जॉब करते हैं या कहीं और किसी और जॉब में हैं ऑलरेडी, अपग्रेड होना चाहते हैं तो उनको समय नहीं मिल पाता है दिन भर का, तो आप कभी भी देख सकते हो। आप रात को 2 बजे चाहो तो रात को 2 बजे देख पाओगे। उसमें जब क्लासेस हो जाती हैं ना तो वो क्लासेस रहती हैं। जैसे यूट्यूब पर यहाँ पर ल-, जब लाइव होता है क्लास, तो क्लास होने के बाद वो वीडियो फॉर्मेट में स्टोर रहता है ना, आप बाद में भी देख सकते हो। ऐसे ही वहां पर भी हमने फीचर लगवाया है। आप जब लाइव क्लास हो, अगर नहीं आप अटेंड कर पा रहे हो कोई दिक्कत नहीं, बाद में भी कभी भी देख सकते हो और कितनी भी बार देख सकते हो। हमारे यहाँ उन ऐप या उन बड़े-बड़े एजुकेशनल प्लेटफॉर्म की तरह ऑप्शन नहीं है कि सिर्फ एक ही बार क्लास लो तो लो, नहीं तो फिर नहीं देख पाओगे, ऐसा नहीं। आप अनलिमिटेड टाइम देख सकते हो, कितनी भी बार देखो। हमारे यहाँ कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई गई है, है ना, कि एक ही बार देखो तो मिलेगा, नहीं तो फिर नहीं मिलेगा। ये बैच 399 मात्र में आप प्राप्त कर सकते हो, लेकिन इसके लिए कूपन कोड आपको यूज करना होगा MJT50। MJT app पर ही जाकर के ये आपको ऐप पर मिलेगा डिस्काउंट। वीडियो कोर्स में जाना, किसी भी सहायता के लिए इस पर व्हाट्सएप करना, जगह जगह आइकन बना रहेगा, उस पर टच करोगे डायरेक्ट हमारे पास पहुंचोगे। अगला क्वेश्चन, एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2024 का को किस देश ने जीता? तो एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी इसको जीत लिया दोस्तों भारत ने, ऐतिहासिक जीत रही। देखो भारत ऐसा नहीं है कि पहली बार जीता है, भारत ने पांचवी बार इसको जीता है, है ना। लेकिन कल वाली जो जीत थी ना वो ऐतिहासिक इसलिए बताई जा रही थी कि पूरा एड़ी चोटी का जोर लगा दिए थे सब लोग, बहुत टक्कर का मैच था। भारत ही नहीं बल्कि पाकिस्तान भी इसमें लग पड़ा था। एक्चुअली में हुआ क्या कि भारत जो है ये पहले पाकिस्तान को हराया और पाकिस्तान को फिर चाइना से लड़ना पड़ा उधर, तो चाइना से भी पाकिस्तान हारा। पाकिस्तान जब हारा चाइना से तो फिर यहाँ पर जब हारा चाइना से पाकिस्तान तो ये, अ, तीसरे पर आ गया और वहीं चाइना जो है ये दूसरे पर पहुंचा। चाइना और भारत का ये मैच था फाइनल मैच, बहुत टक्कर का मैच था, कांटे का मैच था, केवल एक ही गोल लगे इस पूरे मैच में और वो भी भारतीय ने किए, 1-0 से भारत ने जीता।
यहाँ पर क्या हुआ ना, कंडीशन ये हुए, इंटरेस्टिंग बात ये कि जब चाइना और इंडिया का फाइनल मैच चल रहा था तो पाकिस्तान जिसको चाइना ने हरा कर भेजा हुआ है, उसके जो खिलाड़ी हैं ये पहुंच कर जाकर के चाइना का झंडा लेकर के चाइना की तरफ से तरफदारी करने लगे, मतलब चाइना को सपोर्ट करने लगे। मतलब ये सब सिचुएशन आ गई थी कि अभी देखो इवेंट चल ही रहा है और एक एक टीम ऐसे जिसको चाइना को हरा करके आगे बढ़ी हुई है और उसके बाद फाइनल पहुंची है, वही टीम भारत के प्रति इतना मतलब नफरत, इतना ये वो है कि जा करके चाइना का पूरा फुल सपोर्ट कर रहे हैं उनके खिलाड़ी तक, है ना। अच्छा, जब इससे पहले भारत पाकिस्तान का जब मैच था तो फिर खिलाड़ियों में बहुत ज्यादा बहस वगैरह भी हुई थी मैच के बाद, तो ये भी बहुत टक्कर की चीजें देखने को मिली थी। कुल मिलाकर के इंटरेस्टिंग मैच था और भारत ने फाइनली जीत लिया। भारतीय खिलाड़ियों को इसलिए भी बखान करनी चाहिए क्योंकि इन्होंने चाइना में जाकर के उनको हराया है। चाइना में ये आयोजित किया गया था और वहीं पर जाकर के उनको हराया है, टक्कर का मैच था। एकमात्र गोल लगा जुगराज ने किया, भारत के जुगराज ने किया, तो एक जीरो से हरा करके यहाँ पर भारत ने जीत लिया है पांचवी बार चैंपियंस ट्रॉफी, ठीक है ना, एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी। ओके, तो चीन ने सिल्वर जीता, भारत ने गोल्ड और ब्रॉन्ज जीता पाकिस्तान। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किन दो स्थानों को जोड़ने वाली भारत की पहली नमो भारत रैपिड रेल शुरू हुई? तो दोस्तों नमो भारत रैपिड रेल की शुरुआत हुई है अभी, पीएम मोदी ने इसको हरी झंडी दिखाई है और ये अहमदाबाद को भुज से जोड़ेगा। अहमदाबाद और भुज दोनों ही गुजरात की जगह हैं, स्थान है, तो यहाँ पर रैपिड रेल चलाई गई। तो ये वंदे मेट्रो के नाम से भी जानी जाती है, इसका नाम अब नमो भारत रैपिड रेल भी किया गया है, ठीक है। पहले वंदे भारत मेट्रो के नाम से ये लॉन्च हुई, फिर इसका नाम नमो भारत रैपिड रेल किया गया। तो ये नमो भारत रैपिड रेल जो है ये अहमदाबाद को भुज से कनेक्ट करेगी और पांच घंटे पैंतालीस मिनट में 360 किलोमीटर की दूरी ये तय करेगी। मैक्सिमम स्पीड इसकी 130 किलोमीटर पर आवर होने वाली है। इसे वंदे मेट्रो इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मेट्रो जैसी सुविधाएं देती है, मतलब खुद से गेट ओपन होना, खुद से गेट बंद होना, ऑटोमेटिक अनाउंसमेंट होना, जैसे मेट्रो में आप देखते हो कुछ वैसे ही फीचर्स इसमें रहेंगे, बस ये लंबी दूरी के लिए रहेगी। मेट्रो जनरली आप देखते हो छोटी छोटी दूरियों के लिए होता है, शहर के अंदर होता है, लेकिन ये लंबी दूरी के लिए होगी, इसीलिए इसे कहा जाता था कि वंदे मेट्रो, ठीक है ना। लेकिन अब नमो भारत रैपिड रेल इसे कहा जा रहा है, इसका नया नाम होगा। पीएम मोदी ने इसको हरी झंडी दिखाई है। अगला, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आई पुस्तक नेक्सस, इसके लेखक कौन है? तो नेक्सस जो है ना, इसके लेखक हैं दोस्तों Yuval Noah Harari. Yuval Noah Harari जो हैं ये इजरायली व्यक्ति हैं, इजरायली लेखक हैं, काफी प्रसिद्ध लेखक हैं और इनकी ये पुस्तक आई है नेक्सस नाम से, ठीक है। इंटरेस्टिंग पुस्तक है। देखो इसमें इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बात करी है कि देखो अभी तो अच्छा लग रहा है ना कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इमेज बना दे रहा है, व्हाट्सएप पर भी मेटा एआई आ गया है, या बहुत सारी चीज़ें वीडियो एडिटिंग कर दे रहा है, वीडियो फुटेजेस निकाल करके दे दे रहा है, बहुत सारे काम कर दे रहा है, आपके जो भी क्वेश्चन होते हैं उनको जवाब दे रहा है। लेकिन इसके बहुत ज़्यादा घातक भी परिणाम हो सकते हैं जो आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। इस पर इन्होंने चर्चा की है अपनी इस पुस्तक नेक्सस में।
दोस्तों ये कोई आम लेखक नहीं है, ये दो वर्ल्ड बेस्ट सेलर बुक लिख चुके हैं जो दुनिया भर में पॉपुलर है। पहली इनकी पुस्तक इस सेपियंस नाम की पुस्तक है। इसके अलावा होमो होमो ड्यूज, ये दोनों पुस्तक इनकी ब्लॉकबस्टर रही एक प्रकार से समझ लो, वर्ल्ड बेस्ट सेलर रही है। अब तीसरी पुस्तक इन्होंने लॉन्च की है नेक्सस, जो एआई पर आधारित है। तो इंपॉर्टेंट लेखक हैं, बड़े लेखक हैं, इनका नाम याद रखना, इसराइल के रहने वाले हैं। कुछ और पुस्तकें और लेखक का अगर आप रिवीजन करना चाहो जो पिछले दिनों में आई थी चर्चे में, जैसे a journey from black gold to white, इसको लिखा कुलदीप गुप्ता ने। कल्पना शंकर की पुस्तक आई द साइंटिस्ट इंटरप्रेन्योर। इसके अलावा मोदीज गवर्नेंस ट्रायम्फ, ये तरुण चुग की पुस्तक थी, इंपॉर्टेंट है। भारत के 75 महान क्रांतिकारी भीम सिंह ने लिखा। वी सुब्रमण्यम ने इंडिया एट हंड्रेड नाम की पुस्तक लॉन्च की और परिमल नाथवानी की पुस्तक आई call of the Gir, wings to our hopes volume one, ये द्रौपदी मुर्मू जी के भाषणों पर आधारित संकलन था। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जगदीप धनखड़ ने किस राज्य के 433 औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान संविधान मंदिर का उद्घाटन किया? तो जगदीप धनखड़ जी जो कि भारत के उपराष्ट्रपति हैं, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं, इन्होंने अभी महाराष्ट्र में जाकर के महाराष्ट्र के 433 औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान या कहें आईटीआईज, जो आईटीआई होते हैं ना, उनमें उनमें संविधान मंदिर का उद्घाटन किया हुआ है। यहाँ पर आप इससे रिलेटेड द हिंदू का आर्टिकल भी देख पाओगे। कॉन्स्टिट्यूशन टेम्पल जो है ये महाराष्ट्र के आईआईटी आईटीआईज में, सॉरी आईआईटी नहीं, आईटीआईज में ये स्थापित किए गए हैं। इनका वर्चुअल उद्घाटन इन्होंने किया हुआ है। ठीक है, तो आईटीआई कार्यक्रम आप जानते हो कौशल, रोजगार, उद्यमिता और नवाचार का को बढ़ावा देने के लिए ये काम करता है। हालांकि आज के टाइम पर आईटीआईज की हालत बहुत ज़्यादा खराब है, क्योंकि लोग आईटीआई कर तो लेते हैं लेकिन उसके बाद उनको रोजगार नहीं मिल पाता है, है ना। तो आईटीआई की जॉब पॉलिटेक्निक वाले खाते हैं, पॉलिटेक्निक की जॉब बीटेक वाले खाते हैं और बीटेक वाले की जॉब आईटीआई आईआईटी वाले खाते हैं। तो ऐसे में रोजगार ना होना ये सबसे बड़ी समस्या है और इस पर काम करना चाहिए। अगला, यहाँ पर आप देख पाओगे महाराष्ट्र के बारे में। महाराष्ट्र आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ये तीसरा सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है ना। क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर है महाराष्ट्र और चौथे पर है उत्तर प्रदेश, पांचवें पर गुजरात है। ये टॉप फाइव क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य हैं। फिलहाल तीसरा सबसे बड़ा राज्य है मुंबई, नागपुर इसकी राजधानी है। एकनाथ शिंदे शिवसेना पार्टी से सीएम है और गवर्नर है सीपी राधाकृष्णन। यहाँ पर दोस्तों लोनार झील का नाम आपको याद रखना है, बार बार मैं बताता हूँ। इसे पिंक लेक या गुलाबी झील के नाम से भी जाना जाता है और कहा जाता है कि उल्का पिंड के गिरने से बनी हुई है झील। पिंक लेक अच्छा क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर कुछ शैवालों की, कुछ स्पेशल प्रकार के शैवालों की उपस्थिति है और उनके कारण इस झील का कलर कभी-कभी गुलाबी हो जाता है। कभी-कभी होता है, हमेशा नहीं होता है, है ना। उपवन झील, शिवसागर झील, बिहार झील, वेन्ना झील यहाँ पर है। इसके अलावा नेशनल पार्क में तडोबा नेशनल पार्क है, चंदोली नेशनल पार्क है, भीमा शंकर वन्यजीव अभ्यारण्य भी है।
दर्रे में अगर बात करें तो भोर घाट, थाल घाट, अंबा घाट यहाँ पर है। लोक नृत्य में पावड़ी ना और ये कोली, पोड़ा, लावड़ी ये यहाँ पर प्रमुख लोक नृत्य हैं। अगला, यहाँ पर छत्तीस जिले हैं, दो सौ अट्ठासी विधानसभा में सीटें, अड़तालीस लोकसभा में और उन्नीस राज्यसभा में सीटें हैं। अगला क्वेश्चन, चीन के शंघाई शहर में पिछले पचहत्तर वर्षों में सबसे भारी तूफान आया हुआ है, इस तूफान का क्या नाम है? तो देखो अभी तूफानों का दौर चल रहा है ना, खास करके दक्षिण चीन सागर वगैरह एरिया में तूफानों का दौर चल रहा है। आप देख रहे हो पिछले दिनों में कई तूफान मैंने बताए आपको, फिलीपींस में बताए, लाओस में बताए, ठीक है, वियतनाम वगैरह में। इसके अलावा अभी देखो चाइना में आ गया। क्यों? क्योंकि देखो जो तूफान बनते हैं ना, ये बेसिकली इनका बनने का कारण समुद्र होता है, समुद्र से ही बनते हैं तूफान। और समुद्र में बनते क्यों हैं? जब गर्म हवाएं और ठंडी हवाएं आपस में टकराती हैं, है ना। आप ऐसा समझो कि गर्म हवाएं, हवा अगर गर्म रहेगी तो वो ठंडी हो जाएगी, ओ सॉरी हल्की हो जाएगी, ऊपर हो जाएगी। और जो ठंडी हवाएं रहती हैं वो भारी रहती हैं तो नीचे रहेंगी, आर्द्रता रहेगी उसमें। तो जब ठंडी और गर्मी दोनों वाली हवाएं जब टकराती हैं हवा में, तो वो समुद्र की लहरों को भी आपस में टकराती हैं, पानी को भी। और जब टकराएंगे, इधर से मान लो ये ठंडी वाली नीचे गई, गर्म वाली ऊपर आई, तो ये आपस में आकर टकराने के बाद घूम जाती हैं, और घूम जाती हैं तो ऐसे ऐसे चक्रवात का रूप ले लेती हैं। समुद्र की लहरों को उठा करके वो नचाना शुरू कर देती हैं। जब वो ऐसे चक्रवात का रूप ले लेती हैं तो वही घूमते घूमते जिस तरफ भी मुड़ गई उस तरफ आ गई तबाही। अभी ये हाल चल रहा है दक्षिण चीन सागर में। कुछ समय बाद ऐसा सिचुएशन आता है जब बंगाल की खाड़ी में आता है तो लगातार आपको देखने को मिलेंगे उस महीने दो तीन तूफान या एक दो महीनों के अंदर ही दो तीन तूफान देखने को मिल जाते हैं बंगाल की खाड़ी में, है ना। फिर ऐसी सिचुएशन जब बनता है अरब सागर में तो अरब सागर से आने वाले तूफानों की संख्या बढ़ जाती है। तो ये सभी टाइमिंग पर निर्भर करता है कि किस क्षेत्र में कहाँ पर गर्म और ठंडी हवाएं टकरा रही हैं। फिलहाल अभी चल रहा है दौर इनका, तो यहाँ पर आया हुआ है एक नया तूफान, नाम है बेबिंका। बेबिंका जो है ये कहा जा रहा है, अब देखो छोटे मोटे तूफान को तो गिनती ही नहीं किया जाता, जो छोटा उठा वहीं रह गया उसकी गिनती नहीं, जो भयंकर रूप ले लिया उसी की काउंटिंग की जाती है, है ना। तो यहाँ टाइफून बेबिंका है ये। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर यही तूफान, चक्रवाती तूफान अगर अमेरिका वगैरह में आएगा तो उसे हैरिकेन बोलेंगे, अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा वगैरह में। अगर यही तूफान चाइना, जापान इन सब एरिया में आएगा तब उसे कहेंगे कि टाइफून है, और अपने यहाँ आएगा तो कहेंगे कि बवंडर है, है ना, चक्रवाती तूफान है, साइक्लोन है। तो टाइफून बेबिंका आया हुआ है, उन्नीस सौ उनचास के बाद से अब तक का सबसे शक्तिशाली तूफान है। पच्चीस मिलियन निवासी यहाँ पर प्रभावित हुए हैं इससे। अभी देखो पिछले दिनों में कौन-कौन से तूफान आए, जैसे टाइफून यागी आया था अभी वियतनाम में, बताया था मैंने। इसके अलावा चक्रवात असना है, देखो ये अभी गुजरात के पास आया था, अरब सागर से ये बना था, ठीक है ना, पाकिस्तान ने इसका नाम भी दिया हुआ था। टाइफून शानशान आया था, ये जापान में आया था, और टाइफून एम्फिल ये आया था जापान में, ठीक है। जब भी यहाँ जापान वगैरह इन सब की बात आए टाइफून यहाँ लगा लेना नाम। चीन में टाइफून गेमी आया था। तो ये सभी तूफान आए हुए हैं, ठीक है। इसको अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी यही चीन सागर से ही है। अगला question, South Indian International Movie Awards या कहें S I I M A twenty twenty four, इसमें बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स का अवार्ड किसने जीता? तो बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स का अवार्ड जीत लिया है दोस्तों ऐश्वर्या राय ने। ऐश्वर्या राय आप जानते हो, जैसे बॉलीवुड में बहुत सारे अवार्ड दिए जाते हैं, इसके अलावा अमेरिका सिनेमा में अवार्ड दिए जाते हैं, ब्रिटिश सिनेमा में अवार्ड दिए जाते हैं, ऐसे ही साउथ इंडिया में भी एक अवार्ड दिया जाता है, सीमा जिसे कह सकते हो, SIIMA, ठीक है ना, SIMM का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया, south Indian international movie awards. तो ये अभी दिया गया और इसमें ऐश्वर्या राय जो हैं इनको सम्मानित किया गया है बेस्ट एक्ट्रेस क्रिटिक्स का अवार्ड। अब आप सोचोगे ये साउथ इंडियन सिनेमा में क्यों अवार्ड पाई हैं, क्योंकि इनकी एक अभी मूवी आई थी PS करके, PS1 और PS2 करके मूवी आई दो, पोन्नियन सेल्वम करके था। तो पोन्नियन सेल्वम पार्ट 2 के लिए इनको, इनकी एक्टिंग के लिए ये अवार्ड दिया गया है। ये पूरी लिस्ट है, अगर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। मेन मेन मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड पाए हैं नयनतारा और इसके अलावा अन्नापूर्णी। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है चियान विक्रम को और बेस्ट फिल्म चुनी गई है जेलर। ये तीन तो आपको याद रखना है, ठीक है। ऐश्वर्या राय जो हैं इनको तो यहाँ पर लिया गया है इसलिए क्योंकि ये बॉलीवुड की थी। और अर्जुन लियो को इनको बेस्ट निगेटिव रोल का अवार्ड मिला है। बाकी best director Nelson Dilip Kumar Jailer के लिए मिला है। बाकी ये अवार्ड की लिस्ट है, आप देख सकते हो। आगे अगला है, हाल ही में राजभाषा कीर्ति पुरस्कार 2024 से किसको सम्मानित किया गया? तो राजभाषा कीर्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है एनएमडीसी लिमिटेड को। एनएमडीसी लिमिटेड कंपनी जो है national mineral development corporation company, इसको राजभाषा कीर्ति पुरस्कार 2023-24 का अवार्ड मिला है सी कैटेगरी में, सी रीजन कैटेगरी में, सी क्षेत्र की कैटेगरी में, है ना। तो अब राजभाषा कीर्ति पुरस्कार किसे मिलता है? जो राजभाषा को बढ़ावा देता है, है ना। राजभाषा अपनी कौन सी है? हिंदी। हिंदी को राजभाषा का दर्जा मिला था 1949 में। कब मिला था? तो 14 सितंबर को। इसी वजह से तो हम लोग राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं। तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस के अवसर पर मैंने आपको अभी बताया, अभी था क्वेश्चन कवर कराया था कि दिल्ली में अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन आयोजित किया गया। गृह मंत्री अमित शाह जी ने इसका उद्घाटन किया था। तो इसी सम्मेलन के दौरान, हिंदी दिवस समारोह के दौरान राजभाषा को बढ़ावा देने के लिए, अपने अपने कंपनी के कल्चर में राजभाषा को बढ़ावा देने के लिए, राजभाषा नीति के प्रभावित कार्यान्वयन के लिए इनको अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किसको? एनएमडीसी लिमिटेड को, यानी national mineral development corporation of India को। क्लियर है ना? तो ये अवार्ड मिला है इनको। तो ये थे साथियों आज के दिन के top ten current affair question. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। बाकी हमारे ई बुक्स वगैरह भी आप लोग देख सक-, देख सकते हो, चेक कर सकते हो। MJT App पर अर्जुन बैच में एडमिशन ऑन है, आप जाकर एडमिशन ले सकते हो। मात्र 399 रुपए में अभी के लिए मिल रहा है। जल्दी जल्दी इसको ज्वाइन कीजिए फटाफट से। MJT 50 coupon code use करोगे तो आपको यहाँ पर 399 में ये बैच मिल जाएगा। लास्ट डे के क्वेश्चन बात करते हैं। मैंने पूछा था आपसे कि मुखौटों और वेशभूषा भिक्षुओं के द्वारा चाम नृत्य किस महोत्सव के दौरान किए जाते हैं, तो सही आंसर था जांस्कर महोत्सव। जांस्कर महोत्सव कहाँ पर होता है? लद्दाख में। इसके अलावा ब्रिक्स समूह में कुल कितने देश हो चुके हैं? अब 10 देश हो चुके हैं, 5 नए देश जुड़े हैं अभी।
आज आपको बताना है ओजोन परत किस वायुमंडल में पाई जाती है। वायुमंडल के प्रकार मैंने कल समझाए थे, इसमें बताइए ओजोन लेयर कहाँ पर पाई जाती है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है ना। अरविंद केजरीवाल जी जो हैं आम आदमी पार्टी की स्थापना कब किए थे? अभी इस्तीफा दिए हैं हाल फिलहाल में, तो बताइए आम आदमी पार्टी की स्थापना कब हुई थी और नेशनल पार्टी का दर्जा कब मिला था इसे, ये भी बताइए। आज के टाइम पर नेशनल पार्टी है। थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।